सुनील सेथी जी हमारे मुख्य परवक्ता साथियो साथियो पिछले कुछ दिनों में जमू कश्मीर की राजनेती में जो गहमा गहमी चुर रही है अपर एक आपको सभी विष्चों के उपर आपनी राये बता दी कि हम जमू कश्मीर को फ्यूचर में कैसे देखते हैं कि हमने जमू कश्मीर के लिए क्या काम किये और हमारी गर्मेट बनने के बाद हम जमू कश्मीर के लिए किस वीजन के साथ जो है वो जनता में जाएंगे उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए और खास कर जो आर्टिकल 370 और 35 ये को हमने द्वस्त किया उसके बाद के जो हालात बने और जिस तरह से शांती की स्थापना जम्मू कश्मीर में व्यापक तोर के उपर हुई अब मीडिया को इट्रेस्ट पर अब यह अब गारे लाइट अब गरी यह अब आपने दो मिट के लिए अब नमेश्कार्ज नमस्कार साथियो जम्मू कश्मीर से गहरा नाता इसलिए भी है कि जब पार्टी ने मुझे राश्टी अध्यक्ष बनने का अफसर दिया था तो पहला मुद्दा राश्टी अध्यक्ष वा मोर्चा के नाते हमने जम्मू कश्मीर में होरे पत्रावबाजी अलगाववाद सैनिकों पर हमले और आम जन्मानस की हत्या इसको उठाया था और उस समय यूपिये की सरकार ग्रेटर अटॉनमी की बात करती थी हमने उसमें आंदोलन भी किया और दो हज़ार ग्यारा में जम्मू कश्मीर के कश्मीर के सिरी नगर में लाल चौंपर तरंगा जंडा फेराने के लिए भी आये थे अपने देश के कई राज्यों से यातरा गुजरी कलकत्ता से कश्मीर के कहीं तरंगा जंडा फेराने पे रोक नहीं लगी लेकिन ये कॉंग्रेस नैशनल कॉंफरेंस उस समय भी थी के अंदर में यूपिये और यहां एंसी की सरकार इनका गठवन्दन इस दिखाता है कि उन्हें उस समय भी तरंगा जंडा लहराने का विरोध किया जेल में डाल दिया यातनाए हम सबको सैनी पड़ी और आज ये लोग फिर धारा तीन सो सत्तर को वापिस लाने कि बात करते हैं डॉक्belt भीमरा अंबेदकर जी धारा तेन सोचंटर के खिलाव थे थे वो धारा तीन सो सत्तर नहीं चाहते थे लेकिन अ लेकिन ब्लेंडर ऑफ नेरू देखिए क्ब्लेंडर आफ नेरू देखिए एक के बाद दूसरी गलती जम्मू कश्मीर को लेके करते चले गए उसका खाम्याजा जम्मू कश्मीर के लोगों को साथ दशकों तक सेना पड़ा 45,000 लोगों की हत्याँ यहां तक कर दी गई देश के अन्य राज़े जहां आगे बढ़ रहे थे यहां बॉंब शेलिंग से लेके आतंगवाद, अलगावबाद, पत्रावबाज की घटनाओं से यहां के लोग जान गवा रहे थे कश्मीरी पंड़तों पर यातनाय करके उनको पलायन के लिए मजबूर किया गया हमने तब भी कहा था डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर जीजी के समय कि एक देश में दो समविधान, दो परधान, दो विधान नहीं हो सकते दो निशान नहीं हो सकते और जब हमारी सरकार बनी हमने 5-6 अगस्ट 2019 को धारा 370 को सदा सदा के लिए समाप्त कर दिया है और मैं National Conference Congress के लोगों से PDP से कह देना चाहता हूँ, ये सदा सदा के लिए धारा 370 समाप्त हो गई है, अब कोई इसको वापिस नहीं ला सकता है क्यों वापिस लाना चाहते हैं NC Congress क्यों लाना चाहते हैं, क्योंकि ये वापिस पत्राब बाज, अलगाब बाज, आतंक बाज में जम्मू किश्मीर को जोंकना चाहते हैं ये चाहते हैं PSA को हटाकर नशे बेचने वाले छूट जाएं, आतंक बाज उपद्रफ फिलाने वाले छूट जाएं, पत्राब बाजी करने वाले छूट जाएं अरे ये तो यहां तक पहुंच गए कि जिसने संसत पे हमला किया था, अफजल गुरू, ये उसको छुड़वाने के उनकी बात करते हैं इस देश में कोई उनके ऐसे गुना को माफ नहीं कर सकता, सुप्रीम कोर्ट ने भी माफ नहीं किया था वोट बेंक की राजनीती में इतना गिर जाएंगे, राहुर गांदी जी विदेश में जाके भारत का अपमान करेंगे और अब्दुल्ला परिवार जम्मू कश्मीर में बैठ कर, वापिस आतंकवादी समर्थक वाले लोगों को दिशा में बात करेंगे पहली बात मैं कहना चाता हूँ कि धारा 370 सदाक ले चले गई, उसके जाने के बाद चहुं मुखी विकास जम्मू किश्मीर ने देखा है आएटी, आएएम, जोदो एम्स, मेडिकल कॉलेजिस, साथ पंदरा नर्सिंग कॉलेज से लेकर ना जाने हजारों किलोमेटर की सडके बना दी, खेल के स्टेडियम्स बना दिये, नहीं उन्चाईयों पे पहुंचाया 25,000 क्रोड का नवेश्तु केंदर का, 78,000 क्रोड का और पाइपलाइन में है यही नहीं, रिकॉर्ड प्रियाटक आज तक के यहां पर पिछले वर्ष आए है, आगे और बढ़ने वाले है मैं तो यह कहूँगा, कॉंग्रेस और नाशनल कॉन्फरेंस मिलकर साजिश का पुला पका रहे है और इस साजिशिन की ऐसी है कि वापिश इसको पत्राबाद, अलगाबाद, आतंकवाद में जोंक पिया जाए और राहुल गांदी जी आपको तो राश्का स्वाबिमान और राश्टे ध्वज का सम्मान यह आपके शाशिनकाल में तो था ही नहीं ना N.C. के ना कॉंगरेस के समय हमने जम्मु कश्मीर को आतंकवाद से उवारा है और हम ही इसको समारेंगे भी । डबल इंजन की सरकार जब बनेगी केंदर में भाजपा है, परदेश में भाजपा की सरकार बनेगी तो जम्मू कश्मीर का चहुंविकी विकास होगा जम्मू कश्मीर से आतंकवाद का अध्याइस माप्त करने के लिए हमने लगातार प्रयास किये है 70% सतर फी सदी कमी आई है आतंकवादी हमलों में और यह देखिए कि विए जम्मू कश्मीर नी नौर्थ इस्ट में भी 75% के लगबग है और माने ग्रह मंत्री जिनकाया 2026 तक तो हम देश्मर में से नक्सलबाद को खतम करेंगे नक्सलबादी लाकों से यह है एक संकल्प लेके चलने वाली सरकार दूसरी तरफ कौन है वो राजनितिक दल जो धरम जाती के अधार पर देश को बाटना चाहते हैं जम्मू कश्मीर में भाजपा का मतलब राहत नैशनल कॉन्फरेंस और कॉंग्रेस का मतलब आफ़त है यह दोनों आफ़त वाली पाटियां है और मैं एक बात आपसे और कहूं हम रात कैसे देने वाले हैं यह हमारा संकल्प पत्र बजाता है जो 25 हमने उसमें संकल्प लिये है धारा 377 हमने अटा दिये सदाकले हटा रहेगा महिलाओं को 18,000 पे प्रतिवर्ष भारती अंता पार्टी की सरकार देगे 3,000 पे हमारे बुजुर्गों को पेंचन मिलेगी नौजवानों को हम कोचिंग के लिए चात्रों को 10,000 पे देंगे चात्रों को फ्री लैप्टॉप देंगे चात्रों को 3,000 पे हम लोग यात्रा का खर्च देंगे और 5,000,000 नौकरियां का प्रावधान सरकारी गयर सरकारी दोनों में हम लोग करके देंगे IT हब हम जम्मू में कोलेंगे ताकि यहां पर भी रोजगार के अफसर उनके लिए हो सके देखे धारा 370 तब हटी जब केंदर में भाज़ पाई केंदर में भाज़ पाई तो आईश्मान भारत भी आया उसका लाब जमू किश्मीर के लोगों को मिला 5,000,000 का इलाज मुफ्त में मिलता था अब 7,000,000 का इलाज मुफ्त में देंगे अब केंदर की सरकार हमारी आई तो हमने पीम किसान सम्मान ने दी छे हजार प्या पीम किसान में मिलता है अब दस हजार प्या प्यम किसान में जो मिलता है छे हजार प्लस चार हजार मारी राज्ये में आके दस हजार प्यम किसानों को देंगे ये हम लोग दे रहे हैं जितने record अगर प्रदान मंतरी अबास योजना में 10 वर्षों में वने कभी 10 वर्षों में नहीं बन पाए जहिए कॉंग्रेस के 60 साल में मिलाके ने उसमें बने होंगे ये है विकास जैसे हम आगे बढ़ा रहे हैं गरीबों के लिए हमने कहा है पांच मरला फ्री हम उनको फ्लाट भी देंगे जमीन देंगे और यही नहीं अगर देखिए सफाई करमचारी के रूप में सफाई करने के लिए वालमिल की समुदाय को लेकर तो आये थे उनको अधिकार नहीं दिया उनके बच्चे पढ़ लिख जाते डॉक्टर बनते आईएस बनते सरकारी नौकरी में उच्छे पदो पे आते नहीं चाहती थी कॉंग्रेस हम वो प्राफधान करके दे रहे हैं गुजर बकरवाल को इन्होंने कुछ नहीं दिया हमने नौ सीटे स्विदान सबह में नौ सीटे हैं पहली बार हमने करके दे जो अजादी के बाद यहां पर आए पाक उकुपाइड कश्मीर से आए बाकी जगए उनके हक नहीं मिल पाए थे इतने वर्षों में हमने दिये हैं हमारी सरकार ने दिये हैं यह सब चीनना चाते हैं धारा 370 अटाने के बार यह चाते हैं कि उनका रेजर्वेशन भी चीन जाए उनको जो मानने तमिली वह भी चीन जाए उनका वोटिंग अधिकार भी चुन जाए गुजर बकरवाल की जो नौ सिटें वह भी चली जाए यह लोग सब जो अपने 75 साल में नहीं कर पाए अब यह चीनने की मंचा के साथ National Conference or Congress Party लगी हुई है इनका अजंडा के वह लेकर अफजल गुरू का घुनगान करो या फिर ऐसे काम करो जिससे बाकियों को पीड़ा हो मुझे एक बात बताईए क्या इनके पास जम्मू कश्मीर के विकास का कोई रोड मैप नहीं है इनके पास कोई रोड मैप नहीं है इसलिए तो शंकराचारे जी के मंदर का नाम भी बदल कर तक्ते सुलेमान करना चाते है ऐसी कौन सी मजबूरी है कौन सी मजबूरी है राहुल गांदी जी की और उमर अब्दुल्ला जी की कि शंकराचारे जी के मंदर का नाम बदलना पड़ जाए क्या पीड़ा होती है उनकों से राम मंदिर का विरोध भी करेंगे तो शंक्राचारे जी के मंदिर का विरोध भी करेंगे तक्ते सुलिमान करने की बात करेंगे यहां की जंता इसको सविकार करने वाली नहीं है अरे और छोड़िये हरी पर्वत का नाम भी बदलने की आप बात करते हैं कोई मारन करने की बात करते हैं क्या मजबूरी या चुनाब के समय इस तरह की बातें करने की यह लोग बांटो और राजकरो की राजनीती जो आज तक अंग्रेज करते आये थे कॉंग्रेस और नैशनल कॉंफरेंस में उस पे किया थे उमर अबदुल्ला जी चुनाब लड़ने से भैबीत थे हार जाएंगे फिर लगा कहीं एक सीट से लड़ूँगा तो भी हार जाओंगा अब दो दो पे लड़ रहें भाई अरे भाई हारने आओगे तो दोनों पे भी हार जाओगे सवाल ये खड़ा होता है कि आज अफजल गुरू याद क्यों आता है सवाल ये खड़ा होता है कि आज शंकराचारे और हरी परवत का नाम बदलने का नाम क्यों किया जाता है सवाल ये होता है कि आज हक वालमिकी के गुजर वकरवाल के और हमारे जो पाक अकुबैड किश्मीर से आए हुए चरनार्थियं उनके हक छिनने की बात क्यों होती है बात यह है कि यहां के विकास पर अंकुष लगाने का और आफ़त खड़ी करने की बात यह लोग क्यों करते हैं पीयस से हटाकर आफ़त खड़ी नहीं होगी क्या मैं जम्मू के पत्रकारों से पूझता हूं कि आपके यहां पर नशे की समस्या अगर कोई नशा बांटता है बेजता है तो क्या उसको गिरफतार नहीं करना चाहिए को उपदुर्व मचाते तो उसको गिरफतार नहीं करन करना चाहते हैं बलंडर आफ नहरू से भी मुक्ति बड़ी मुश्कित से पाई थी बलंडर आफ अफदुल्लास और गांदी से और मंजूर करने के लिए हम तयार नहीं है मैं एक बात बहुत स्पष्ट करना चाहता हूं और मैंने अभी भी कहा पीएस से हटाना अफदुल्गू का नाम वापिस दिनना ड्राने की बात ये करते हैं कि जो भाजबा के साथ जाएगा उनकी क्या कहा गया आपको तो व्यान दिखाने के जुरूत नहीं है ये बोलबानी मंजूर कैसे हो सकती है कारवाई करनी चाहिए ऐसी पाटी के उपर तो एलेक्शन कमिशन को हिंदों की हत्या करने की बात करते हो अरे भूलिये मत ये भारत वो नहीं जो कॉंग्रेस ने साथ साल तक करके रखा था आज ये भारत है जिसके कदम बूरी दुनिया में आगे बढ़ रहे हैं दुनिया की फास्टेस ग्रोइंग एकॉनिमी भी हम है और दुनिया की सबसे अदा उमीदे भी आज भारत से ही है मैं दो बाते बड़ी स्पष्ट करता हूँ आतंक बाद अलगाब बाद के खलाब मोधी जी और भारती अंता पाटी की सरकार हैं लगातार इस पे काम कर रहे हैं सत्तर फीस अगर इस पे कमी आई है तो मोधी सरकार के कारण आई है हमने जो रुख अपनाया कि पाकिसान से तब बात करेंगे जब आतंक बात बंद करेंगे लेकिन यहां पर बैटे हिंदोस्तान का खाते हैं हिंदोस्तान की सेक्योटी लेते हैं हिंदोस्तान के फाइदे लेते हैं लेकिन गुनगान पाकिस्तान का करते हैं कौन है ये लोग वर्षों तक इन तीन परिवारों की कई पीडियों ने फाइदे उठाए चुनाब जीतने के लिए पाकिस्तान के आगे कुटोरा लेके खड़े हो जाते हैं, फर्याद करते हैं, उनका गुंगान करते हैं, आतंकवादियों का समर्तन करते हैं, अरे मैं आपको आंकड दे के बताना चाहता हूँ, टेरर रिलेटेड इंसिडेंट 2018 में 228 थे, 2023 में कम हो और 2011 में कम होके 24, सिविलियन्स, इनके समय आज तक फौज की और सिविलियन्स की 45,000 लोगों की हत्याई हुई, और अगर मैं केवल 2018 का आंकड लूँ तो उसमें 55 की सिविलियन्स की हत्या हुई, 2023 में 14 की, तो कैसे ग्राफ कम आया है, ये आंकडे मेरे नहीं हैं, अनुराग और शहीद भी, अगर 2018 में 91 हुए थे, तो आज मातर नहीं कहा रहा है, क्योंकि एक शहीद भी, आपनी जान पर खेल कर, ना जाने कितने लोगों की जान बचाता है, लेकिन जब आंकडे कम होरें, तो मेरा बताना इसलिए जुरूरी बनता है, कि 90 से कम होकर, 91 से कम होकर, वो 94 है, हमारा प्रयास है कि वो बिल्कुल भी ना हो, आतंकवाद को भी जड़ से मिटाएंगे, हमारे किसी सेक्योरिटी परसनल की कोई जान ना जाए, शादत ना हो, उस दिशा में भी हमारे प्रयास हैं, और जो स्टोन पैल्टिंग थी भाई साब, कितनी थी, 1328 मामले, 1328 मा ओ, और गनाइज हरताल, कितनी थी, 1228 में, 52, आज शून्य है, कैसे बदलाव आया, 1330 हटने से बदलाव आया, और लोगों का विश्वाज जो अटल विहारी वाजपई में था, उससे जादा आज मुनरेंदर मोदी जी में है, कश्मीरियत, जमूरियत, इंसानियत की जब मै बात करते हैं, ये लगातार इसको हमने बल दिया, डीडी सी के चुनाव हमने कराए, पंचाइती राज के चुनाव हमने कराए, अब विधान सबागे चुनाव कराकर भी पूर्ण राज्य के दर्जा भारती अंता पाटी ही देगे, ये नहरु गांदी परिवार की विशेष्ता रही है, कुछ कमिया भी है, कश्मीर की समस्या को लेकर यूएन में जाना, ये बलेंडर आफ नहरु था, आज तीन बार लगातार चुनाव हार कर राहूल गांदी जी बलेंडर पर बलेंडर करते जा रहे हैं, अब दिखाते कि कॉंग्रेस के पास क्या है, उनके पास कुछ नहीं है, खाली है, इसलिए केवल दुनिया में जाके भारत को बदराम करने का काम करते हैं, लेकिन दुन इन अंग है, था है और रहेगा, केवल जुरूरत इतनी है कि वहां के लोग भी अब देख रहे हैं कि धारा तीन सो सतर हटने ते कितना बड़ा बदलाव आया है, खुशाली, अमन, चैन, लोगों के जीवन में ये कहना है कि चैनों से निकार निकार के हमारी विप्री जो है बाजबा, उन अलगाबादी नेताओं को जो है, वो खड़ा कर रही है, तो बाजबा जो है, वो तोरा मालगां जो है, वो अपना रही है हमारे खिलाव देखिए, दो बातें बहुत सपष्ट नजर आती है, नाशनल कॉंफरेंस, कॉंग्रेस और पीडी की राजनीती रही, बैलेट की तरफ नहीं लेगाना, बुलेट की तरफ लेकर जाना है, लोग तंतर को बल नहीं देना, अलगाबाद को बल देना, हम आतंकवाद मुक्त करना चाहते हैं, वो अलगाबाद और आतंकवाद को वापिस लाकर आफ़त खड़ा करना चाहते हैं, अरे इससे बड़ा पल क्या होगा कि लोग बंदूक छोड़कर बुलेट छोड़कर बैलेट की और आ रहे हैं लोग तंद्र को अपना रहे हैं लेकिन डर यह है अब एक के बाद दूसरी सीट आने पे भी हार का डर सता रहा है और अब इसे भाने ढूणने शुरू कर दिये कभी EVM के भाने खोज अब किने शुरू कर दियो है हमारे लिए सभी भाशाएं परदानमंत्रài जी ने एक बारों के बार कर थे बेंगॉली हो तेलकु हो تمिईल हो कुनर हो मलैलम हो गुजडाती हो हिंदी यह पंजापी हो बेंगाली कि शमीरी हो अरे पिधा घान मंत्री में ने अर्दू और अंग्रेजी यह अब हमने हिंधी हो बाकि सब पारलेमेंट से लेकर बानते नहीं हम तो बड़े दिल के साथ राजनीती करने वाले अटल जी ने कहा था छोटे मंद से कोई बढ़ा नहीं होता तोटे मंद से कोई खड़ा नहीं होता जो चलिए धन्यवाद साब सबका बहुत बहुत था सभी मेडिया बंदों का धन्यवाद